इंडिया गेट पर 28 फीट की ग्रेनाइट की मूर्ति सुभाष चंद्र बोस की लगेगी। अब 28 फीट की ग्रेनाइट की मूर्ति छत्तीसगढ़ के एक पहाड़ की पूरी चट्टान दिल्ली पहुँची और दिल्ली पहुँच करके आज तक किसी को नहीं पता चला कि वो मूर्ति कहाँ तैयार हो रही थी। उसे मालूम है कि छुपा के रखना है। जब लगी तो आधे लोग शब्द उनकी समझ में क्या कहें, रोएँ या हंसें। मूर्ति लग गई और गाजे बाजे के साथ लग गई। और फिर उसने घोषणा की कि जो हमारे यहाँ गणतंत्र दिवस जो 26 जनवरी से शुरू होता है होता है, उसकी तैयारी 24 जनवरी से होती थी। तो टेक्निकली सरकारी फ़ंक्शन 24 जनवरी से शुरू होता था। उसने कहा, आज से घोषणा की जाती है कि 26 जनवरी की तैयारी 23 जनवरी से होगी। आधे देश को पता ही नहीं चला कि 23 क्यों बोला है 23 को ही सुभाष का जन्मदिन है। अब इसका भाव मैं ये लेता हूँ कि हम नहीं भी रहेंगे, हमको कोई इसमें कोई दुख की बात नहीं है। अगर हमारे रहते हुए सुभाष इंडिया गेट पे खड़ा है तो ये जो दो बेटियाँ बैठी हैं उस उम्र के बच्चे, तुम किताबों में नहीं पढ़ा सकते क्योंकि ताकत तुम्हारे पास थी, तुमने किताबों में उनका ज़िक्र नहीं किया। लेकिन इंडिया गेट पे ये बेटियाँ जब घूमेंगी तो ज़रूर ये पूछेंगी कि ये आदमी है कौन, और जब इसको है कौन कहोगे तो पूरा इतिहास ज़िंदा हो जाएगा। और फिर पता चलेगा कि कौन मुखबिर थे और किसकी मुखबिरी करके देश के प्रधानमंत्री बने और कौन वो था जिसने ब्रिटिश साम्राज्य को चुनौती दी और डरा नहीं। वो आदमी आज ज़िंदा खड़ा है, उसका परिवार नहीं है, उसकी जाति नहीं है, उसके नाम से वोट नहीं मिल सकता। लेकिन आप जो आज करके जाएँगे, किसी को पता नहीं है बीस साल बाद वो कहाँ खड़ा होगा। इसलिए सिर्फ़ अपना रोल आज के दौर में प्ले करिए। सावरकर, आप महाराष्ट्र के लोग हैं। सावरकर को लेके आप सबके मन में एक चीज़ है, लेकिन सावरकर का ज़िक्र बहुत आता है, लेकिन सावरकर कुछ लोगों के लिए सत्ता तक पहुँचना है और कुछ लोग उन्हें गाली देते हैं ताकि उनको भी सत्ता पे पहुँचना है। तो गिनती उनकी ज़्यादा थी कि सावरकर को गाली दोगे तो सत्ता पे पहुंचोगे। चलो ठीक है, अगर यही बात है तो। सावरकर के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। एक ऐसा भी क्षण आया है जब सावरकर साहब और सुभाष चंद्र बोस की मीटिंग हुई है।
कहां ईस्ट और कहां वेस्ट, अगर विचार मिल जाए तो दूरी का कोई मतलब नहीं होता है। और सावरकर जी ने जो कहा है, आप बॉम्बे में चले जाइए, शिवाजी पार्क के सामने सावरकर परिवार के लोग हैं, सावरकर परिवार के भाई के बेटों के, उनके घर के परिवार के लोग सावरकर स्मारक चलाते हैं, बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं। रंजीत सावरकर जी हमारे मित्र हैं, मैं जब जब जाता हूं वहां पहुंचता हूं, पूरा सावरकर का इतिहास, सावरकर का थॉट जो मराठी में है, उसको मैंने कहा कि आपने एक ही काम गड़बड़ किया, म-, मराठा का जो सबसे बड़ा योद्धा था शिवाजी, उसको आपने यहां से दिल्ली और दिल्ली से बंगाल तक पहुंचा दिया, लेकिन सावरकर को नहीं पहुंचा पाए आप। ये आपकी ड्यूटी है। और वो सारा सावरकर का लिटरेचर हिंदी और उर्दू में कर रहे हैं। और सावरकर को तब मैंने ये जिक्र किया कि सावरकर सुभाष से मिले और सुभाष से क्या कहते हैं। मैंने कहा ना आपके समाज में विजनरी थे, ये बात अलग है कि सत्ता ने जब उनको नहीं पूछा तो समाज ने भी नहीं पूछा। सत्ताओं से कई हजार गुना बड़ा समाज होता है। जिस दिन आप अपना हीरो तय करेंगे, सत्ता उसको ही बाप मानेगी। आप उल्टा चलते हैं कि सरकार ये करेगी तब मैं कहता हूं आप इधर से चलिए ना। लेकिन सावरकर सुभाष से कहते हैं ये बात, और ये डॉक्यूमेंटेड प्रूफ है, कोई हम अपनी मर्जी से नहीं कह रहे। सावरकर ने सुभाष को आईएनए, इंडियन नेशनल आर्मी जो उन्होंने बनाई थी, उसमें वो ये कहते हैं कि तुम अपनी इस सेना में ज्यादा से ज्यादा हिंदुओं को भरो। और उनका सेंटेंस क्या है, विजन देखिए। यहां तो कपड़े पहनने से विजन तय हो रहा है। उन्होंने कहा कि भारत विभाजन के बाद भारत की अपनी सेना नहीं है, इस सेना में जब विभाजन होगा, कैसे होगा नहीं जानता, तब हिंदुओं की जरूरत पड़ेगी सेना में, तो आपके लोग यही काम आएंगे। उनका विजन देखिए। लेकिन इंडियन नेशनल आर्मी के अंदर, आईएनए के अंदर, पेशावर, कश्मीर जो पाकिस्तान के पास अब चला गया, उधर के भी बहुत लोग थे। इसलिए आप एक नाम सुनते हैं बहुत ज्यादा कि लाल किले में तीन लोगों की फांसी की बात थी ना, जिसमें एक कोई सिख थे और एक शहनवाज थे, सहगल थे, शहनवाज थे, और एक और सरदार साहब का नाम भूल रहा हूं मैं। इन तीनों का नाम आता है।
जब भारत की 47 48 में कश्मीर के अंदर जब इन्वेजन हुआ, याद है ना ये तो, जो 48 में इन्वेजन हुआ, बहुत लोग नहीं जानते। उस इन्वेजन में पाकिस्तान के पास कोई सेना वेना तो थी नहीं उनके पास, तो जो पाकिस्तान वाले इलाके से उस वक्त जब भारत आजाद नहीं था तो लोग यहां पे आईएनए में भर्ती हुए। तो एक साहब थे शहनवाज, हाँ तीसरे का नाम था ढिल्लो। तो शहनवाज साहब जो आईएनए में थे, यहां कहा गया फूल वाले चचा से कि आजादी के बाद ये जो फौजी हैं इनको आप फौज में ले लीजिए, लेकिन विरोध हुआ वहां से क्योंकि मैडम ने मना कर दिया था, वो किसी की सुनते नहीं थे मैडम के अलावा, तो उनको भारत की सेना में नहीं लिया गया, आज तक नहीं है। वो सैनिक जिन्होंने ब्रिटिश साम्राज्य के दौर में एक जबरदस्त ट्रेनिंग की, लड़ाई लड़ी, उनको भारत की सेना में आज भी नहीं लिया जाता। यह कहा गया कि भाई ये कम से कम इतने एक्सपर्ट हैं कि इनको लीजिए, लेकिन उधर वालों ने क्या किया, जो शहनवाज जो तीन लोग थे जिन पे मुकदमा चला, बहुत बड़े कमांडर थे, वो उधर चले गए बटने के पास, उनका घर उधर था। तो जिस वक्त कश्मीर में इन्वेजन हुआ है जिसमें घुसपैठी आए हैं, उस सेना की टुकड़ी में शहनवाज साहब भी थे। तो सावरकर का विजन था कि सेना में आप भर्ती करेंगे तो उस समय काम आएंगे। उस सावरकर को इस देश ने नहीं सर पे बिठाया, वो सावरकर को सिर्फ हमने ये बता दिया, वो वहां जेल में थे, उनके साथ ये हुआ, ये हुआ, ये हुआ, बस यही चैप्टर है। सावरकर सिर्फ इतना ही नहीं था, और हम और आपने कभी सावरकर को राजनीति से अलग करके छोड़ दिया। लेकिन फिर दूसरा भाव उस युवा पीढ़ी के सामने रखना चाहता हूं, इसकी चिंता मत करना कि मैं जो करूंगी या जो मैं करूंगा इसका मुझे क्या मिलेगा। सभ्यताओं के युद्ध में सब कुछ मरने के बाद मिलता है, जिंदा रहते हुए मिलने का मतलब है कि आपने अपनी कीमत ले ली। मरने के बाद आप कीमत नहीं लेते, तब देश इतनी बड़ी कीमत देता है कि आपकी नस्लें आने वाली, आप मर भी जाएं एक साधारण से व्यक्ति के रूप में, तब भी हजारों साल जिंदा रहते हैं।